कांग्रेस के पूर्व केंद्रीय मंत्री और राजस्थान के दिग्गज मंत्री सचिन पायलट ने मंगलवार को हिमाचल प्रदेश के ऊना ज़िले में कांग्रेस प्रत्याशियों के लिए वोट मांगे। ऊना आए पायलट ने यहाँ दो विधानसभाओं कुटलैहड़ और चिंतपूर्णी में कांग्रेस प्रत्याशियों के लिए जनता से वोट मांगे। इस दौरान अपने संबोधन में पायलट ने केंद्र की मोदी सरकार पर महँगाई और बेरोजगारी को लेकर जुबानी हमला बोला। उन्होंने हिमाचल निर्माण के समय तत्कालीन जनता पार्टी द्वारा हिमाचल के निर्माण का विरोध किए जाने का आरोप लगाया। वहीं सचिन पायलट ने मीडिया से बात करते हुए भारतीय जनता पार्टी द्वारा ओपीएस के नाम पर राजस्थान में कोरी घोषणाओं के मुद्दे पर राजस्थान में ओपीएस के लागू किए जाने का दावा किया। उन्होंने हिमाचल में भी कांग्रेस की सरकार बनने पर इसे लागू किए जाने का आश्वासन दिया। सचिन पायलट ने कांग्रेस द्वारा मध्य प्रदेश में 10 दिनों के भीतर किसान कर्ज माफ़ी के वायदे के बावजूद इसमें नाकाम रहने के प्रश्न पर बात को घुमाते हुए किसान बिल के नाम पर बीजेपी द्वारा किसानों के साथ खिलवाड़ किए जाने का आरोप लगाया। उन्होंने कांग्रेस द्वारा जनता से किए गए सभी वादे पूरे किए जाने की बात कही। वहीं पूर्व केंद्रीय मंत्री सचिन पायलट ने बीजेपी द्वारा हिमाचल की जयराम सरकार के कार्यों पर भरोसा किए जाने की अपेक्षा पीएम मोदी के भरोसे रहने का आरोप लगाया। उन्होंने अपनी इस बात के पक्ष में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ साथ अमित शाह जैसे केंद्रीय नेताओं के हिमाचल दौरे का भी ज़िक्र किया।
इन लोगों ने तो किसानों को धकेलने का काम किया है ना। जो कानून, कृषि कानून बने थे, एक साल तक हजारों लाखों किसान बैठे रहे, किसानों की पीड़ा <clears throat> को बढ़ाने का काम किया है। हम लोगों ने जो वादे किए उनको पूरा किया है और हिमाचल प्रदेश के लोगों को जो कमिटमेंट हम दे रहे हैं उनको 100 परसेंट पूरा करेंगे।
News desk N1 Live.